Hello everyone, POOJA'S CORNER channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बनाना सीखेंगे अंडा करी की एक नई रेसिपी जो कि बहुत ही आसान भी होगी और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगेगी। आप देख के कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये किस चीज़ की सब्ज़ी बनी हुई है। तो इसको बनाने के लिए मैंने लिए हैं तीन अंडे जिसके छिलके उतार लिए हैं, तीन मीडियम साइज़ के प्याज हैं, दो टमाटर हैं, थोड़े से लहसुन है, थोड़े से अदरक है, एक हरी मिर्च है। इनको जो है हम काट करके जो है ना एक चॉपर के अंदर डालेंगे और इन सारी चीज़ों को हम डालेंगे इकट्ठे ही। तो ये देखिए हमने सारी चीज़ों को जो है इसके अंदर डाल दिया है। अब इसे जो है हम चॉप कर लेंगे, बिल्कुल अच्छी तरीके से चॉप करेंगे, बिल्कुल बारीक। तो ये देखिए चॉप हो गया है, ये बिल्कुल तैयार है। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, जो हमारे अंडे थे उसके अंदर हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाल देंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और इसको जो है हम अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए अच्छे से हमने मिला लिया है। अब क्या करेंगे, हम गैस ऑन करेंगे, एक तवा रखेंगे, तवे के ऊपर जो है हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और अच्छे से जो है हम फैला लेंगे। अब इसके ऊपर जो है हमने जो अंडा तो जो तैयार किया था पेस्ट उसका, वो जो है इसके ऊपर हम डाल देंगे। तो ये देखिए इसको जो हम अच्छे से सिकने देंगे, जैसे कि हम ऑमलेट बनाते हैं उसी तरीके से आप इसे चाहे तो ऑमलेट एक करी भी कह सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हम फोल्ड कर देंगे, इसको हम ठंडा होने देंगे। उसके बाद जो है हम इसके आगे की प्रोसेस करेंगे। अब क्या करेंगे, एक कढ़ाई रखेंगे, कढ़ाई के अंदर जो है हम दो चम्मच करीब सरसों का तेल डालेंगे, आधी चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा जब चटक जाए तब जो है इसके अंदर हम हमारे जो पिसे हुए जो मसाले थे उसको जो है इसके अंदर हम डाल देंगे। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसमें जो है हम स्वाद अनुसार नमक भी डाल देंगे, जिससे कि जो हमारे प्याज टमाटर जो भी है वो अच्छे से गल जाए, जिससे हमारा जो पेस्ट है वो अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए भुन गया है। अब क्या करेंगे, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और एक मिनट तक जो है इसे हम ऐसे ही भून लेंगे। अब क्या करेंगे, इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, जिससे कि हमारे मसाले जले भी नहीं और वो अच्छे से भून जाएं। तो इसको जो है हम कवर करके पकाएंगे, जिससे कि हमारे मसाले जो है अच्छे से पक जाएं। तो ये देखिए हमारे मसाला बिल्कुल तैयार हो गया है। अब क्या करेंगे, इसके अंदर जो है हम पानी डालेंगे। मैंने जो है एक गिलास के करीब पानी डाला है इसके अंदर। आप अपनी ग्रेवी के हिसाब से इस कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ग्रेवी में जो है हम उबाल आने देंगे। और ये देखिए हमारे जो अंडे हैं वो ठंडे हो गए थे। उसके बाद जो है हमने चाकू के हेल्प से काट लिया था इसको। तो अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसके अंदर जो है हम एक एक करके जो है सारी पीसेस को डाल देंगे। फ्रेंड्स बहुत सिंपल सी रेसिपी है, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। आप देख के कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये किस चीज़ की सब्ज़ी बनी है, बेसन की सब्ज़ी बनी है, दाल की सब्ज़ी बनी है या अंडे की सब्ज़ी बनी है, किसकी बनी है, आप खुद कंफ्यूज हो जाएंगे। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और अपने दोस्तों को, अपनी फैमिली को ज़रूर खिलाइएगा।
तो ये देखिए, तीन से चार मिनट के बाद जो है ढक करके हमने पकाया था। उसके बाद गैस ऑफ़ करने के बाद फ्रेंड्स, ये देखिए हमारी जो एक कड़ी बन के तैयार हो गई है। इसके ऊपर जो है हम थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देंगे। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।